हलो दोस्तों दिल्ली आईकोड रिक्वार्मेट 2022 के लिए भरतिय का नोट्पिकेशन जारी कर दिया है दिल्ली जूडिशियल सर्विस एक्जाम 2022 के लिए नोट्पिकेशन 168 पदो पर नोट्पिकेशन जारी किया है जिनके online आवेदन शुरू हो चुके हैं 28 फरवरी से 20 मार्स 2022 तक भरे जाएंगे online आवेदन के साथ exam तारीक भी गोशित कर चुका है 27 मार्स 2022 को इनके exam होंगे इसके संपूर्ण जानकार ये आपको first news exam के टेलिग्राम ग्रूप पर आपको मिल जाएगी और कुछ डीटेल आप यहां देख सकते हैं दिल्ली आइकोर्ट रिक्विर्मेंट के लिए एज लिमिट दिल्ली हाइर जूडिशियल सर्विस एक्जाम के लिए न्यून तमायू 35 वर्स से 45 वर्स तक रखी गई है जिसकी गरना 12 मास 2022 को अधार मान कर की जाएगी और डिल्ली जूडिशियल सर्विस के लिए अधिक तमायू 32 वर्स रखी गई है जिसकी गरना 1 जनौरी 2022 को अधार मान कर की जाएगी दोनों पोस्ट की आप यहां पर एज लिमिट देख सकते हैं एक यह 32 वर्स जूडिशियल सर्विस की और हाइर जूडिशियल सर्विस की पे 30 से 45 वर्स है और judicial service की गढ़ना एक एक दो जार बाइस से की जाएगी और higher judicial की गढ़ना बारत तीन दो जार बाइस से की जाएगी दिल्ली आइकोट requirement के लिए application fee सामने वर के लिए 1000 रुपे SCST के लिए 200 रुपे फारम फीस रखी गई है दिल्ली आइकोट requirement के लिए education qualification क्या क्या चाहिए दिल्ली higher judicial service के लिए exam section योगया था रिष्टे जानकर यहां पर दीगई है judicial service के लिए 123 पोस्ट है LLB किया होना चाहिए इसमें और higher judicial के लिए 45 पोस्ट है degree LLB low होना चाहिए 7 साल का experience advocate होना चाहिए दिल्ली high court judicial के लिए exam selection process यह से दिया गया है primary return exam होगा main return exam होगा interview होगा document verify होना चाहिए और medical information होगी दोस्तों राश्तान की और भारत की परत्यों के लिए first news exam को subscribe करें और like जरूब करें टेलिग्राम ग्रूप में जोइन नहीं है तो आज ही जोइन करें प्रूप में जोइन नहीं है